ओम शांति। आज हम मीठे बाबा के 27 अप्रैल 2024 के मीठे महावाक्य सुनेंगे। प्यारे बाबा, आज हम बच्चों को कहते हैं, मीठे बच्चे, तुम आए हो बाप से हेल्थ, वेल्थ, हैप्पीनेस का वर्षा लेने आए हैं ना, इसीलिए लक्ष्य तो क्लियर है कि बाबा के पास हम क्यों आए हैं, हेल्थ, वेल्थ, हैप्पीनेस का वर्षा लेने, वो भी बेहद का वर्षा जो 21 जन्म तक चलेगा। ईश्वरीय मत पर चलने से ही बाप का वर्षा मिलता है। तो बाबा कहते लक्ष्य अगर क्लियर है तो लक्षण भी धारण करें, अगर वर्षा चाहिए तो ईश्वरीय मत पर तो चलना पड़े। प्रश्न है, बाप ने सभी बच्चों को विकल्प जीत बनने की युक्ति कौन सी बताई है? विकल्प माना संकल्प का ऑपोजिट। संकल्प श्रेष्ठ होते, शुद्ध होते। विकल्प माना जो अंदर संकल्प, विकार, जो विचार चलते हैं लेकिन वो विकारी है, नेगेटिव है, उनको विकल्प कहते। तो बाबा कहते बाप ने विकल्प जीत बनने की कौन सी युक्ति बच्चों को बताई है? तो बाबा ने क्या कहा होगा, है ना, कल की मुरली में भी आंसर था, तो सबकी बुद्धि में आया क्या है विकल्प का द्वार, दृष्टि, है ना। तो बाबा कहते विकल्प जीत बनने के लिए अपने को आत्मा समझ भाई भाई की दृष्टि से देखो। शरीर को देखने से विकल्प आते हैं, इसलिए भ्रिकुटी में आत्मा भाई को देखो। भले ही है ना देख रहे हैं, दो आंखें भी खुली हैं, लेकिन बुद्धि में क्या रहे, मैं आत्मा भ्रिकुटी पर बैठ अपने आत्मा भाई जो भ्रिकुटी पर बैठा है उससे बात कर रही हूँ। पावन बनना है तो ये दृष्टि पक्की रखो, है ना। विकल्प जीत बनेंगे तब तो पावन बनेंगे। निरंतर पतित पावन बाप को याद करो, है ना। जब संबंध संपर्क में आते हैं तो दृष्टि भाई भाई की आत्मिक दृष्टि और बाबा की याद पर अटेंशन रहे। पतित पावन बाप को याद करेंगे तो पावन बनेंगे। फिर ये देह देखने के संस्कार मर्ज होते जाएंगे।
याद से ही कट निकलती जाएगी, खुशी का पारा चढ़ेगा और विकल्पों पर विजय प्राप्त कर लेंगे। ओम शांति। शिव भगवानुवाच अपने सालिग्रामों प्रति। शिव बाबा किसके प्रति उच्चार रहे हैं? सालिग्राम बच्चों के प्रति। बाबा की, बाबा का पूजन कैसे होता? शिव ज्योतिर्लिंगम के रूप में। हम बच्चों का पूजन भी बाबा के साथ सालिग्राम रूप में होता है। तो बाबा कहते हैं शिव भगवानुवाच सालिग्राम बच्चों प्रति। शिव भगवानुवाच है तो ज़रूर शरीर होगा, तब तो वाच होगा ना। बिना शरीर के तो आत्मा बोल नहीं सकती। बोलने के लिए मुख ज़रूर चाहिए, तो सुनने वालों को भी कान ज़रूर चाहिए। आत्मा को कान और मुख चाहिए, है ना। भगवानुवाच सुने और समझे, उसके लिए आत्मा को कान मुख चाहिए। अभी तुम बच्चों को ईश्वरीय मत मिल रही है, जिसको राम मत कहा जाता है, है ना। बाबा जो मुख से उच्चार रहे हैं वो क्या है? ईश्वरीय मत। ईश्वरीय मत जिससे उन्नति होती है, जिससे हम पार जाते हैं, तर जाते हैं। दूसरी फिर है रावण मत पर, है ना। बाबा के सिवाय मनुष्य जो भी कुछ उच्चारते हैं वो क्या है? रावण मत, पतित बनाने वाली, विकारी बनाने वाली, गिराने वाली मत। ईश्वरीय मत और आसुरी मत, है ना। राम मत और रावण मत कहो, चाहे ईश्वरीय मत और आसुरी मत कहो। ईश्वरीय मत आधा कल्प चलती है। अभी बाबा से ईश्वरीय मत लेते हैं, फिर ईश्वरीय मत हमारी मत बन जाती, फिर आधा कल्प चलती है। जैसे रावण की मत मिलते मिलते अब रावण की मत हमारी मत हो गई, तो आधा कल्प चली ना। अब ईश्वरीय मत को भी अपनी मत बनाना है। बाप ईश्वर मत देकर तुमको देवता बना देते हैं, फिर सतयुग त्रेता में वही मत चलती है, वो मत हमारा संस्कार बन जाती। वहाँ जन्म भी थोड़े हैं क्योंकि योगी लोग हैं, और द्वापर कलयुग में है रावण मत, यहाँ जन्म भी बहुत है क्योंकि भोगी लोग हैं। जितना भोगी उतनी आयु कम, तो जन्म ज़्यादा। इसीलिए पहले 2500 वर्ष में तो 8 और 12 जन्म, और दूसरे 2500 वर्ष में 21 और 42 जन्म। क्यों? क्योंकि भोगी बन जाती आत्मा।
इसलिए आयु भी कम होती है। बहुत संप्रदाय हो जाती है और बहुत दुखी होते हैं, है ना। आयु भी कम हो गई, बहुत भी आ गए, आबादी भी बढ़ गई और दुख भी बढ़ता। फिर बाप आकर सबको राम मत देते हैं। सतयुग में है राम मत, ईश्वरीय मत, उसको कहा जाता है स्वर्ग। बाबा कहते हैं कि राम मत वाले फिर रावण मत से मिल जाते हैं, है ना। जो सतयुग से होते हुए आए राम मत पर चलते चलते, वो भी रावण मत वालों के साथ मिलकर उस मत का रंग लग जाता है। तो सारी दुनिया की ही रावण मत हो जाती है। देखो, पहले राम मत वाले थे, फिर द्वापर युग में रावण मत वाले आए, तो धीरे धीरे फिर सारी दुनिया रावण मत की हो गई। फिर बाप आकर सबको राम मत देते हैं, है ना। सतयुग में है राम मत, ईश्वरीय मत, और देते कब है बाबा? अभी संगम युग पर। उसको कहा जाता है स्वर्ग। ईश्वरीय मत मिलने से स्वर्ग की स्थापना हो जाती है आधा कल्प के लिए। वो जब पूरी होती है तो रावण राज्य होता है, उसको कहा जाता है आसुरी मत। अब अपने से पूछो, हम आसुरी मत से क्या करते थे और ईश्वरीय मत से क्या कर रहे हैं, है ना। आसुरी मत ने तो हमें गुलाम बना दिया, विकारी बना दिया, और ईश्वरीय मत से तो हम पावन बन पावन दुनिया की स्थापना कर रहे हैं। आगे जैसे कि नर्कवासी थे, फिर स्वर्गवासी बनते हैं शिवालय में। सतयुग त्रेता को शिवालय कहा जाता है। क्यों? क्योंकि शिव बाबा की मत के आधार से वहाँ के संस्कार बनते हैं। जिस नाम से स्थापना होती है तो ज़रूर उनका नाम भी रखेंगे, तो वो है शिवालय। वहाँ देवता रहते हैं। रचयिता बाप ही तुमको ये बातें समझा रहे हैं। पूरा खेल देखो, चौरासी जन्मों की पूरी कहानी बाबा ने सुना दी। क्या रचते हैं वो भी तुम बच्चे समझते हो। इस समय बाबा ब्राह्मण, देवता, क्षत्रिय तीनों संस्कार अभी रचते हैं। बाबा को ब्राह्मण बना, बाबा बच्चों को ब्राह्मण बना, फिर देवताई संस्कार, और जो नहीं भी पूरा धारण करते वो क्षत्रिय कुल में जाते हैं। सारी रचना इस समय उनको बुलाती है, हे पतित पावन व हे लिबरेटर, रावण के राज्य से व दुख से छुड़ाने वाले। इसको अंडरलाइन करना। जब बाबा को कहते लिबरेटर, तो बाबा कोई जन्म मरण के चक्र से नहीं छुड़ाते, लेकिन रावण राज्य या दुख से छुड़ा देते हैं।
तो बाबा कहते अभी तुमको सुख का मालूम पड़ा है, तब इसको दुख समझते हो। पहले तो वही रावण के वर्षे को ही सुख समझते थे, है ना। दुनिया में क्या है कि दुख और सुख का ही अंतर नहीं है। कहते रो कर हल्के हुए, दुखी गीत सुनते हैं, है ना, दुख की बातें सुनते हैं और ऐसा लगता है कि संबंध बन रहा है। तो दुख और सुख का अंतर भी कब समझ आता है? जब बाप समझाते हैं। नहीं तो कई इसको दुख थोड़ी समझते हैं। जैसे बाप नॉलेजफुल है, मनुष्य सृष्टि का बीज रूप है, तुम भी नॉलेजफुल बनते हो। बाप के संग का रंग लगता है तो बाबा ने कहा ना, मैं तुम्हें नॉलेजफुल और पावन बना देता हूँ। बीज में झाड़ की नॉलेज होती है ना, तो बाप को जानने से सृष्टि के आदि मध्य अंत का ज्ञान भी हमारी बुद्धि में आ जाता है। परंतु वो तो है जड़, है ना, वो जो जड़ झाड़ का तो जड़ बीज होता, वो तो कहानी नहीं सुनाएगा। लेकिन बाबा तो इस चैतन्य मनुष्य सृष्टि वृक्ष के बीज है, तो बीज रूप बाबा इसके आदि मध्य अंत की कहानी सुनाते हैं। अगर चैतन्य होता तो बता देता, तुम चैतन्य झाड़ के हो इसलिए झाड़ को भी जानते हो, है ना। झाड़ का चित्र याद है ना, कल्प वृक्ष का चित्र। बाप को कहा जाता है मनुष्य सृष्टि का बीज रूप सत चित आनंद स्वरूप। इस झाड़ की उत्पत्ति और पालना कैसे होती है ये कोई नहीं जानते। कोई जानते हैं क्या? ऐसे बीज रूप बाबा आकर नए झाड़ का सैपलिंग संगम युग में लगाते हैं और फिर कैसे एक तने से कैसे टाल टालियाँ निकलती हैं, झाड़ वृद्धि को पाता है, जड़ जड़ी भूत होता है, ये बातें कोई भी नहीं जानते। ऐसे नहीं नया झाड़ उत्पन्न होता है, नहीं, उसी झाड़ से है ना कुछ आत्माएं जड़ों में बैठती हैं और यही जो झाड़ है पुराने से नया बनता है। ये भी बाप ने समझाया है, पुराने झाड़ वाले मनुष्य बुलाते हैं कि आकर रावण से लिबरेट करो, क्योंकि इस समय रावण राज्य है। तो बाबा उसी पुराने झाड़ के मनुष्य को रावण राज्य से लिबरेट कर राम राज्य स्थापन कर देते हैं। मनुष्य तो न रचयिता को न रचना को जानते हैं। बाप खुद बतला रहे हैं कि मैं एक ही बार हेवन बनाता हूँ, तो नॉलेजफुल बनने का समय ये एक ही होता। कल्प में एक ही बार बाबा आकर ये ज्ञान देते तो नेचुरल है कि और कोई कल्प में कह नहीं सकता कि हम रचयिता और रचना को जानते हैं। हेवन के बाद तो फिर हेल बनता है।
रावण के आने से फिर वाम मार्ग में चले जाते हैं। वाम मार्ग माना विकारी मार्ग, उल्टे मार्ग में। सतयुग में तो हेल्थ वेल्थ हैप्पीनेस सब है। तुम यहाँ आए हो बाप से वर्षा लेने, हेल्थ वेल्थ हैप्पीनेस का, क्योंकि स्वर्ग में कभी दुख होता नहीं। तुम्हारी दिल में है कि हम कल्प कल्प पुरुषोत्तम संगम युग में पुरुषार्थ करते हैं, है ना। बच्चों को तो अभी रहता अंदर, हमारे अंदर क्या रहता है कि हम तो नथिंग न्यू, कल्प कल्प पुरुषार्थ कर ऐसे वर्षा पाते हैं। नाम ही कैसा अच्छा है, पुरुषोत्तम संगम युग। संगम युग जिसमें हम मनुष्य से देवता बनते हैं। और कोई युग को पुरुषोत्तम थोड़ी कहेंगे। युग तो चार होते हैं, है ना। युग में भी संगम भी चार होते हैं, लेकिन हर एक में गिरते हैं। चढ़ने का, पुरुषोत्तम बनने का युग एक यही है। तो बाबा कहते हैं उनमें तो सीढ़ी नीचे उतरते आते हैं, बाप को बुलाते भी हैं, समर्पण भी करते हैं, है ना। कहते हैं बाबा आप पर बलिहार जाऊं, लेकिन ये मालूम नहीं रहता कि बाप कब आएगा, है ना। और बाप है ही नहीं और बाप को समर्पण करे, तो बाप को समर्पण किया या सिर्फ समर्पण करने का सोचा? तो बाप जब आए प्रैक्टिकल में तब तो समर्पण हो। पुकारते तो है ओ गॉड फादर लिबरेट करो, गाइड बनो, लेकिन ये भी नहीं जानते कि जाना कहाँ है। सोचते जन्म मरण से ही छूट जाना है। अरे आत्मा तो आनंद स्वरूप है, एक्टर है, एक्टर पार्ट ही ना बजाए तो आनंद का अनुभव कैसे करेगी? तो बाबा कहते रावण राज्य से लिबरेट होना है, ये भी नहीं समझते। लिबरेटर बनेंगे तो ज़रूर आना पड़े ना, फिर गाइड बनकर ले जाना पड़े। बाप बच्चों को बहुत दिनों के बाद देखते हैं तो बड़ा खुश होते हैं, है ना। इसीलिए तो बाबा रोज़ हमें कहते मीठे मीठे सिकी लदे बच्चे, क्योंकि बाबा को बहुत खुशी होती बच्चों को देख, क्योंकि बाबा को तो मालूम है ना पाँच हज़ार वर्ष बाद मिले मेरे बच्चे। वो है हद का बाप, ये है बेहद का बाप। हद का बाप भी सोचो, हद का बाप है, लेकिन दो दिन भी बच्चे को ना देखे, तीसरे दिन देखे तो भी कितना प्यार आता है। और एक तो ये बेहद का बाप, फिर ऊपर से पाँच हज़ार वर्ष के बाद मिलते, तो बाबा को कितनी खुशी है। बाबा क्रिएटर है, रच करके फिर उनकी पालना भी करते हैं, है ना। बाबा तो क्रिएट भी करते, पालना भी करते, पढ़ाई भी करते, पढ़ाई भी देते, वर्षा भी देते, वरदान भी देते। पुनर्जन्म तो लेना ही पड़ता है, है ना। बच्चों की ड्रामा में क्या है कि पुनर्जन्म लेना ही है।
किसको दस, किसको बारह बच्चे होते हैं, परंतु वो सब है हद के सुख जो कागविष्ठा समान है। दुनिया में लौकिक पिता क्या देगा? हद का सुख। तमो प्रधान बन जाते हैं। तमो प्रधान में सुख बहुत थोड़ा है। लौकिक पिता कितनी भी कोशिश करे, लेकिन खुद भी तमो प्रधान, बच्चा भी तमो प्रधान, तो सुख हो नहीं सकता। तुम सतो प्रधान बनते हो तो बहुत सुख होता है। इसलिए दुख हरता सुख करता एक बाबा ही है, क्योंकि जब तक पावन ना बने तो बहुत सुख नहीं मिल सकता। सतो प्रधान बनने की युक्ति तो बाप आकर बताते हैं, क्योंकि जब तक पवित्रता के सागर से योग ना हो तो पवित्र बने कैसे? तो जब तक बाबा नहीं आते तब तक तो दिन प्रतिदिन लौकिक पिता के होते भी सुख कम ही होता जाता है। बाप को ऑल माइटी अथॉरिटी कहा जाता है, क्योंकि बाबा तो ज्ञान की भी अथॉरिटी है, पवित्रता की भी, शक्ति की भी, है ना, सबकी अथॉरिटी है। मनुष्य समझते गॉड ऑलमाइटी अथॉरिटी है तो जो चाहे सो कर सकते हैं, मरे को जिंदा कर सकते हैं, <coughs> है ना। मनुष्य को तो बस ये होता है कि हमें ये प्रूफ दे दे, मन चाहा प्रूफ, हम जिसको चाहते हैं ये जिंदा रहे उसको जिंदा कर दे तो हम माने ऑलमाइटी अथॉरिटी है। लेकिन बाबा कहते मैं इस कार्य के लिए नहीं आता, मैं तो आता हूँ इतनी बड़ी दुनिया को अज्ञान अंधकार से निकालकर ज्ञान सोझरा करने, इतनी बड़ी दुनिया को पतित से पावन बनाने, ये मेरी अथॉरिटी है। तो एक बार कोई ने लिखा अगर आप भगवान हैं तो मक्खी को जिंदा करके दिखाओ। अच्छा मान लो कोई कर भी दे तो भी क्या, उस आत्मा को इतना प्रूफ देने की ज़रूरत क्या? ऐसे ढेर प्रश्न पूछते रहते हैं। ये नहीं समझते कि हमें बाप का बनना है, है ना। और ये बाप को कटघरे में खड़ा करते हैं कि आप सिद्ध करो मैं भगवान हूँ। तुमको बाप ताकत देते हैं जिससे तुम रावण पर जीत पाते हो। तो ऑल माइटी अथॉरिटी कौन सी ताकत देते हैं? ऐसी रूहानी ताकत, ज्ञान बल, योग बल, जिससे हम रावण पर जीत पा लेते हैं। और रावण पर जीत पाया तो फिर क्या बन जाते? जगत जीत। बंदर से मंदिर लायक बनते हो। उन्होंने फिर क्या क्या बना दिया है, है ना, क्या क्या बना दे, भगवान को भी इतने रूप दे देते। वास्तव में तुम सब सीताएं भक्तियां हो, तुम सबको रावण से छुड़ाया है। राम एक है, सीता एक नहीं है। सीता तो इतनी सारी आत्माएं सब सीता है। सब देखो बेहद की लंका में चारों तरफ पानी है और बेहद की इस दुनिया में रावण राज्य में फंसे पड़े हैं।
रावण द्वारा तुमको कभी भी सुख नहीं मिल सकता। इस समय सब रावण की जेल में है। राम की जेल में नहीं कहेंगे, है ना। जब राम राज्य होता तो जेल नहीं होती, वहाँ तो धरती आसमान, कोई कर्म बंधन नहीं, कोई संस्कारों विकारों का बंधन नहीं, कोई भय नहीं, तो राम राज्य को जेल नहीं कहेंगे। राम आते हैं रावण की जेल से छुड़ाने। यहाँ तो कितने प्रकार के बंधन हैं। सोचो, आत्मा सुखी होना चाहती है पर दुखी होती रहती है। कितनी रावण की मतों का बंधन है, संस्कारों का बंधन है, कर्म बंधन है, है ना, वस्तु व्यक्ति वैभव का बंधन है, शरीर का बंधन है, आयु का बंधन है। तो बाबा कहते हैं ऐसे बंधन से छुड़ाकर, जेल से छुड़ाकर बाबा ले जाते। रावण दस सिर वाला बनाते हैं, उनको बीस भुजाएं दिखाई हैं। बाप ने समझाया कि पांच विकार पुरुष में, पांच विकार स्त्री में है, इसी को दस शीश के रूप में दिखाते हैं। उनको कहते हैं रावण राज्य व पांच विकार रूपी माया का राज्य। ऐसे नहीं कहेंगे इनके पास बहुत माया है। कहीं फिर माया किसको समझते हैं? धन को। नहीं, धन तो एक है ना शक्ति है, धन तो एक रिसोर्स है, माया तो विकारों को कहते हैं। माया का नशा चढ़ा हुआ है ऐसे कह देते नहीं, धन को माया नहीं कहेंगे। धन तो संपत्ति कहा जाता है। तुम बच्चों को संपत्ति आदि बहुत मिलती है। बाबा कहते हैं सतयुग में तो सबसे ज़्यादा संपत्ति है, तो क्या माया है क्या वो? तुमको कुछ भी मांगने की दरकार नहीं, क्योंकि ये तो पढ़ाई है, है ना। पढ़ने से बनने से आप ही मिलेगा, पढ़ेंगे तो बनेंगे, बनेंगे तो आप ही मिलेगा, मांगने से कुछ नहीं मिलेगा। इसीलिए बाबा कहते हैं ना, मांगने से मरना भला। तुम पुराने संस्कारों से मरकर बाबा की पढ़ाई में लगन दिखाओ तो आप ही सब कुछ मिलेगा, मांगने से कुछ नहीं मिलता। पढ़ाई में मांगना होता है क्या? टीचर जो पढ़ाएंगे वो स्टूडेंट पढ़ेंगे, और जितना जो पढ़ेंगे उतना पाएंगे। मांगने की बात नहीं। कल भी बाबा ने कहा ना, कायदे अनुसार मिलता है, स्त्री पुरुष के हिसाब से या किसने ज़्यादा मांगा उस हिसाब से नहीं, कायदे से जो पढ़ेगा बनेगा वो पाएगा। इसमें पवित्रता भी चाहिए। एक अक्षर की भी वैल्यू देखो कितनी है, पद्मा पदम है ना, एक एक अक्षर पवित्रता, याद, ऑलमाइटी अथॉरिटी से शक्तियाँ लेना, एक एक अक्षर को धारण किया, पवित्र बने तो पवित्र दुनिया का मालिक बन जाते। एक एक बात जो बाबा सिखाते उसका स्वरूप बनने से पद्मा पदम की कमाई होती।
बाप को पहचानो, याद करो। बाप ने पहचान तो दी है कि जैसे आत्मा बिंदी है वैसे मैं भी आत्मा बिंदी हूँ। बस बाबा क्या है? सागर। जैसे आत्मा गुण शक्ति स्वरूप है, बिंदी है लेकिन चैतन्य बिंदी है, गुण शक्ति स्वरूप। ऐसे बाबा भी चैतन्य बिंदी है और गुण शक्तियों का सागर है। वो तो एवर पवित्र है, शांति ज्ञान पवित्रता का सागर है। तो बाबा की पहचान क्या मिली? बाबा रूप में बिंदु, गुणों में सिंधु है। एक की ही महिमा है। अपना पोजीशन, सबका पोजीशन अपना अपना होता है, है ना। बाबा कहते कोई किसी से छोटा बड़ा नहीं है, लेकिन सबकी अपनी पोजीशन है। और बाबा है ऊंचे ते ऊंच, हाईएस्ट। नाटक भी बनाए हैं, कण कण में भगवान, है ना। <coughs> जिन्होंने नाटक देखा होगा वो जानते होंगे दुनियावी नाटक। जो महावीर बच्चे हैं उनको तो बाबा कहते हैं तुम भल कहाँ भी जाओ, सिर्फ साक्षी होकर देखना चाहिए, है ना। बाबा कहते हैं बच्चे देखो, क्योंकि देखेंगे नहीं तो सेवा कैसे करेंगे। लेकिन जो आंखों के सामने है देखेंगे, लेकिन साक्षी होकर, नॉलेजफुल होकर देखना भी जैसे एक सेवा का इंस्ट्रूमेंट है, ऐसे देखो। अभी तुम बच्चे राम राज्य स्थापन कर रावण राज्य को खलास कर देते हो। कैसे, है ना? राम शिव बाबा की मत पर चलकर। यह है बेहद की बात। वो कहानियाँ हद की बना दी हैं कि एक राम और एक रावण, लेकिन बाबा कहते हैं राम शिव बाबा तो एक है, लेकिन रावण राज्य तो पूरी दुनिया में है और इतनी सब सीताएं कैद में हैं। तो बाबा छुड़ाते हैं और राम राज्य बनाते हैं। तुम हो शिव शक्ति सेना। शिव ऑलमाइटी है ना, शिव की शक्ति लेने वाले शिव की सेना तुम हो, है ना। हमारा नाम कितना सुंदर है, शिव शक्ति सेना, ऑलमाइटी के साथ, है ना, रहने वाली शक्ति सेना, शिव से शक्ति लेने वाली शक्ति सेना। उन्होंने फिर भी शिव सेना नाम रखा है। अब तुम्हारा नाम क्या रखे? तुम्हारा तो नाम रखा है प्रजापिता ब्रह्मा कुमार कुमारियाँ। तो कितने सुंदर सुंदर टाइटल बाबा हमें देते हैं। शिव की तो सभी संतान हैं, लेकिन हमने शिव बाबा से डायरेक्ट संबंध प्रजापिता ब्रह्मा के द्वारा जोड़ा, तो इसलिए हम प्रजापिता ब्रह्मा कुमार कुमारी कहलाते हैं, क्योंकि शिव बाबा के बच्चे तो सभी आत्माएं हैं। हम विशेष क्यों हैं? क्योंकि शिव बाबा जिस ब्रह्मा बाबा के द्वारा वर्षा दे रहे हैं, हम उनके द्वारा शिव बाबा को अडॉप्ट हुए हैं।
सारी दुनिया की आत्माएं ही उनकी संतान है। शिव से तुमको शक्ति मिलती है। शिव बाबा तुमको ज्ञान सिखाते हैं, जिससे तुमको इतनी शक्ति मिलती है जो आधा कल्प तुम सारे विश्व पर राज्य करते हो। इस ज्ञान में योग का भी ज्ञान है, मैनर्स का भी ज्ञान है, सेवा का भी ज्ञान है। और इस ज्ञान के आधार से हम इतनी कमाई करते कि रावण राज्य पर जीत पाकर हम राम राज्य विश्व के मालिक बन जाते आधा कल्प के लिए। तुम्हारी ये है योग बल की शक्ति और उन्हों की है बाहुबल की शक्ति। हमें इतनी शक्ति क्यों मिल रही है? क्योंकि हमारा योग बाबा से, और वो तो देह अभिमान की शक्ति है, बाहुबल की। भारत का प्राचीन राजयोग गाया हुआ है। आत्मा जब बाबा से, परमात्मा से सच्चा योग लगाती है तो क्या बन जाती है, है ना? राजाओं का राजा, राजयोग का गायन है। चाहते भी हैं भारत का प्राचीन योग सीखें जिससे पैराडाइज स्थापन हुआ था। कहते भी क्राइस्ट से इतने वर्ष पहले पैराडाइज था, लेकिन वो बना कैसे? तो योग से। तुम हो प्रवृत्ति मार्ग वाले संन्यासी, है ना। अब हमारा, भले हम रहते हैं प्रवृत्ति मार्ग में, लेकिन हमारा योग एक बाबा से हो गया है। अब हमारा बुद्धि योग, भले हम प्रवृत्ति में रहते हैं तो भी जैसे संन्यासी का बुद्धि योग ब्रह्म से होता, ऐसे हमारा बुद्धि योग एक बाबा से लग गया है। वो तो घर बार छोड़ जंगल में चले जाते हैं, लेकिन हम रहते गृहस्थ व्यवहार में हैं, बस बुद्धि योग एक बाबा से। ड्रामा अनुसार हर एक को पार्ट मिला हुआ है। बाबा कहते वो भी अपना पार्ट बजाते हैं। सन्यासियों का पार्ट ही निवृत्ति का है, उनको तो फिर भी हर कल्प घर बार छोड़ के ही जाना है, निवृत्ति मार्ग ही स्थापन करना है। इतनी छोटी सी आत्मा में, इतनी छोटी सी बिंदी में कितना पार्ट है, इसको कुदरत ही कहेंगे। सोचो, हर आत्मा का पार्ट कैसा वंडरफुल है, और एक का पार्ट ना मिले दूसरे से, और एक छोटी बिंदी में पूरे पाँच हज़ार वर्ष का पार्ट है। तो ये कुदरत है, है ना। आज साइंस भी छोटी से छोटी भी पेन ड्राइव बनाते हैं डेटा रखने के लिए, तो कितना रख लेंगे? ऐसा तो नहीं कि चौरासी जन्मों की सेकंड बाय सेकंड की रिकॉर्डिंग रख लें। तो बाबा कहते हैं ये कुदरत है, वंडर ऑफ कुदरत।
बाप तो एवर शक्तिवान गोल्डन एजेड है, अभी तुम उनसे शक्ति लेते हो और शक्ति से क्या करते हो? रावण पर जीत पाते हो। ये भी ड्रामा बना हुआ है कि इस समय शक्ति लेने का समय है, फिर गंवाने के समय फिर गंवाएंगे। ऐसे नहीं कि हजार सूर्यों से तेजोमय है। बाबा कहते हैं वो तो सब तो भावना अनुसार, जाकी रही भावना जैसी प्रभु सूरत देखी तिन तैसी। बाप जब आते हैं तो अपनी असली सूरत सीरत का परिचय देते हैं। बाकी तो आज तक हमने मनुष्यों की भावना अनुसार परमात्मा के अनेक अनेक वर्णन सुने। तो बाबा कहते वो तो जो जिसका भाव बैठता है तो उस भावना से देखते हैं, आंखें लाल लाल हो जाती हैं, है ना। जिस भावना से देखेंगे वैसा दिखने भी लगता है। बस करो, हम नहीं सहन कर सकते। बाप कहते वो सब भक्ति मार्ग के संस्कार हैं, है ना, क्योंकि पढ़ते आते हैं, वो वर्णन सुनते हैं तो बुद्धि में बैठा होता है, तो फिर उस भावना प्रमाण वैसा दिखाई भी देने लगता है। ये तो नॉलेज है, इसमें पढ़ना है। यहाँ तो बाबा सच सच बताते हैं, उस नॉलेज के आधार से हमें धारण करना है। बाप टीचर भी है, पढ़ा रहे हैं, हमको कहते हैं तुमको तमो प्रधान से सतो प्रधान बनना है। और बनेंगे कब? जब ज्ञान योग धारणा सेवा चारों पर अटेंशन देंगे। बाबा ने समझा है hear no evil, see no evil, talk no evil, think no evil, है ना। बाबा ने हमें जैसे मैनर्स सिखाए हैं, कानों के मैनर्स, इविल नहीं सुनना, पुरानी दुनिया की पर पर चिंतन की बातें नहीं सुननी, मनुष्य मत नहीं सुननी, सी नो इविल, देह को नाम रूप को नहीं देखना। तो बाबा हमें hear no evil, see no evil, talk no evil, think no evil सिखाते हैं। मनुष्यों को पता नहीं कि ये किसने कहा है। पहले तो बंदर का चित्र बना देते थे कि बंदर कह, बंदर की धारणा है वो, है ना, लेकिन ये नहीं पता था कि वो बंदर बच्चे हैं और बंदर को मंदिर लायक बनना है तो हमें hear no evil, see no evil करना है। अभी बच्चों का, अभी मनुष्यों का बनाते रहते हैं। बाबा ने भी नलिनी बच्ची का बनाया था, है ना, नलिनी दीदी का ऐसा चित्र बनाया था चार बंदर का, कि चार, है ना, जैसे तीन बंदर का चित्र बनाते हैं ऐसे नलिनी दीदी का चार चित्र बनाए। एक में कान बंद, हियर नो इविल, एक में आँख बंद, सी नो इविल, एक में मुख में हाथ रखा, टॉक नो इविल, और फिर थिंक नो इविल।
तो बाबा कहते हैं, मनुष्यों को भक्ति का नशा कितना है, भक्ति का राज्य है ना। तो अभी होता है ज्ञान का राज्य ना, भक्ति की बात को कोई काटे तो एकदम से जैसे क्रोध में आ जाते हैं, नशा बहुत है भक्ति का। लेकिन अभी होता है ज्ञान का राज्य, अभी तो धीरे धीरे सत्य का बोलबाला हो जाएगा, फर्क हो जाता है ना। सच और झूठ में तो बहुत फर्क होता है। बच्चे जानते हैं बरोबर ज्ञान से बहुत सुख होता है, फिर भक्ति से सीढ़ी नीचे उतरते हैं, भक्ति भी चलती है, रावण राज्य भी चलता है और नीचे भी गिरते जाते हैं। हम पहले सतयुग में जाते हैं, फिर जू मिसल नीचे उतरते हैं। 1250 वर्ष में दो कला कम होती है, सतयुग से त्रेता में दो कला कम। चंद्रमा का मिसाल है ना, चंद्रमा की जैसे कला घटते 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 एक लकीर बच जाती है, ऐसे हम भी पुनर्जन्म लेते लेते कला काया चट होती है। चंद्रमा को ग्रहण लगता है, कलाएं कम होने लगती हैं, फिर धीरे धीरे कलाएं बढ़ती हैं तो सोलह कला होता है। अब वो है अल्पकाल की बात, वो तो हद के चांद की बात है, यहाँ तो आत्मा की बात है, बेहद की। और वो भी, वो तो एक मास में कला बढ़ती घटती है, यहाँ तो पाँच हज़ार वर्ष लगते हैं ये कला गिरने में और चढ़ने में। ये तो है बेहद की बात। इस समय सभी पर राहु का ग्रहण है, ऊंचते ऊंचे बृहस्पति की दशा। बाबा कहते हैं बृहस्पति अर्थात वृक्षपति, वृक्षपति शिव बाबा आते हैं तो सारी दुनिया पर बृहस्पति की दशा होती, और नहीं तो सारी दुनिया पर राहु का ग्रहण है। भले ही कोई जाकर है ना ज्योतिष को दिखाते हैं हम पर ये दशा है वो दशा है, ठीक कर दो, लेकिन बाबा कहते बेहद के रूप से सब पर राहु की दशा है और बाबा आकर बृहस्पति की दशा बनाते हैं। तो बाबा कहते कि बृहस्पति नीचे में नीची है राहु की दशा, एकदम दीवा, दिवाला निकाल देते हैं। लेकिन आज बाबा बेहद की दशा की बात कर रहे हैं। पूरे कल्प में अभी बृहस्पति की दशा और फिर द्वापर युग से दशा बदलती है और कलयुग अंत में तो राहु की दशा कहेंगे। तो बाबा कहते बृहस्पति की दशा से हम चढ़ते हैं, वो बेहद के बाप को जानते नहीं, वृक्षपति को ना जाने तो बृहस्पति की दशा कैसे चल लगे। तो बाबा कहते कि राहु की दशा ही इनसॉल्वेंट बनाती है। तो बाबा कहते बृहस्पति की दशा से सॉल्वेंट बन जाते हैं। सॉल्वेंट माना माला माल और इनसॉल्वेंट माना कंगाल। भारत कितना सॉल्वेंट था, एक ही भारत था। सतयुग में राम राज्य पवित्र राज्य होता है, जिसकी महिमा होती, पवित्रता थी तो सुख शांति संपत्ति सब थी। अपवित्र राज्य वाले गाते मैं निर्गुण हारे में कोई गुण नहीं, आपे ही तरस परोई। तो बाबा को कहते हैं अब हम गुणहीन पर तरस खाओ। एक की बात थोड़ी है, बाबा कहते हैं ऐसी संस्थाएं भी बना दी हैं, निर्गुण संस्था। अरे ये तो सारी दुनिया ही निर्गुण संस्था है, एक की बात थोड़ी है। बच्चे को हमेशा महात्मा कहा जाता है। बाबा छोटे बच्चों को क्या कहते हैं? महात्मा, क्योंकि अभी उनके विकारी संस्कार जागृत नहीं हुए हैं। तुम फिर कहते हो कोई गुण नहीं, ये तो सारी दुनिया है, इसमें कोई गुण ना होने के कारण राहु की दशा बैठी है। अब बाप कहते दे दान तो छूटे ग्रहण। अगर राहु की दशा को छुड़ाना है तो दान दो। कौन सा दान? सब कुछ पुराना बाबा को देना पड़े और तभी बाबा से जो कुछ मिलता वो धारण कर सकेंगे। एक्सक्यूज मी, दान भी तो बेहद का देना पड़े ना। अगर ग्रहण बेहद का है तो दान भी बेहद का देना पड़े। अब जाना तो सबको है ना। देह सहित देह के सभी धर्मों को छोड़ो। बाबा कहते सब कुछ छोड़ना पड़े। पुरानी देह, देह के धर्म, संबंध, पुराने स्वभाव, संस्कार, मतें, सबको त्यागना पड़े। अपने को आत्मा निश्चय करो, है ना। बस मैं आत्मा और मेरा बाबा, बाकी सारा मैंपन मेरापन छोड़ना पड़े। तुमको अब वापस जाना है, पवित्र ना होने के कारण वापस कोई जा ना सके। अब बाप पवित्र होने की युक्ति बताते हैं कि बेहद के बाप को याद करो, लेकिन उसके लिए पहले तो देह देह के धर्मों संबंधों को भूल अपने को आत्मा निश्चय करना पड़े, तब बेहद के बाप को याद करें। कई कहते हैं बाबा हम भूल जाते हैं। बाबा कहते हैं मीठे बच्चों, पतित पावन बाप को तुम भूल जाएंगे तो तुम पावन कैसे बनेंगे? विचार करो कि ये क्या कहते हो, है ना, क्या कह रहे हो? पावन बनना नहीं है क्या? जानवर भी कभी ऐसे नहीं कहेंगे कि हम बाप को भूल जाते।
है ना, जिस बाप से सर्व संबंधों का सुख मिलता, सर्व प्राप्तियाँ, 21 जन्मों की राजाई मिलती, जो हमें नर्क से स्वर्ग में ले जाते, उनको भूल जाते हैं, ऐसा तो जानवर भी नहीं कहेंगे। तुम क्या कहते हो? मैं तुम्हारा बेहद का बाप हूँ, तुम आए हो बेहद का वर्षा लेने, तो वर्षा देने वाले को कैसे भूल जाते हो? निराकार बाप साकार में आए तब तो पढ़ाए, अभी बाप ने इसमें प्रवेश किया है। ब्रह्मा बाबा में कौन प्रवेश कर कर आए? शिव बाबा। ये है बाप दादा। भले ही देखने में ब्रह्मा बाबा का शरीर, लेकिन कौन बैठे? बाप दादा। दोनों की आत्मा इस भ्रिकुटी के बीच में है। तुम कहते हो बाप दादा, तो ज़रूर दोनों आत्माएं होंगी, शिव बाबा और ब्रह्मा की आत्मा। तुम सब बने हो प्रजापिता ब्रह्मा कुमार कुमारियाँ। शिव बाबा ने हमें ब्रह्मा मुख से अडॉप्ट किया है वर्षा देने के लिए। तुमको नॉलेज मिलती है तो जानते हो कि हम भाई भाई हैं। आत्मा का कोई है ना जेंडर नहीं होता, भाई बहन की बात नहीं होती। तो हमारा आपस में क्या संबंध है? भाई भाई। फिर प्रजापिता ब्रह्मा द्वारा हम भाई बहन बनते, साकार में कहेंगे भाई बहन। ये याद पक्की चाहिए। परंतु बाबा देखते हैं कि बहन भाई में भी नाम रूप की कशिश हो जाती है। बहुतों को विकल्प भी आते हैं, कहते रहेंगे बहन भाई, लेकिन विकल्प भी चलते रहेंगे। इसीलिए अच्छा शरीर देखकर भी विकल्प आते हैं। अब बाप कहते हैं अपने को आत्मा समझ भाई भाई की दृष्टि से देखो। आत्माएं सब ब्रदर्स हैं, ब्रदर्स हैं तो बाप तो ज़रूर चाहिए। सबका एक बाप है, सभी बाप को याद करते हैं। अभी बाप कहते हैं सतोप्रधान बनना है तो मामेकम याद करो। वर्षा कभी भाई से नहीं मिलता, बाप से मिलता है। तो बाप सब ब्रदर्स का एक है और बाप से वर्षा लेना है तो मामेकम एक बाबा को याद करो। जितना याद करेंगे तो कट निकलती जाएगी, खुशी का पारा भी चढ़ेगा और कशिश होती रहेगी। बाबा कहते हैं याद से याद बढ़ती है, जितना याद करेंगे आत्मा की जंक निकलेगी तो और बाबा की याद पक्की होती जाएगी। नंबरवार पुरुषार्थ अनुसार। अच्छा, मीठे मीठे सिकी लदे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप के रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की मीठे मीठे सिकी लदे मात पिता बाप दादा को याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते। ओम शांति। धारणा के लिए मुख्य सार है, पढ़ाई पर पूरा ध्यान देकर स्वयं को संपत्तिवान बनाना है, कुछ भी मांगना नहीं है। एक बाप की याद और पवित्रता की धारणा से पद्मा पदमपति बनना है। राहु के ग्रहण से मुक्त होने के लिए विकारों का दान देना है। Hear no evil, see no evil, talk no evil, think no evil. जिन बातों से सीढ़ी नीचे उतरे, निर्गुण बने, उन्हें बुद्धि से भूल जाना है। वरदान है। <coughs> पहले आपके मंत्र द्वारा सर्व का स्वमान प्राप्त करने वाले निर्माण सो महान भव। निर्माण माना जो पहले आप कह सके, है ना, जो पहले आप कहते वो निर्माण है। और निर्माण ही ऐसे महान बनते जो उन्हें सर्व का मान प्राप्त होता। यही महामंत्र सदा याद रहे कि निर्माण ही सर्व महान है। पहले आप करना ही सर्व के स्वमान प्राप्त करने का आधार है। महान बनने का ये मंत्र वरदान रूप में सदा साथ रखना। ये मंत्र जैसे वरदान है, है ना। पहले आप कहेंगे तो वो भी आपको पहले आप कहेंगे, तो ये जैसे वरदान बन जाता। वरदानों से ही पलते उड़ते मंजिल पर पहुंचना है, मेहनत नहीं करनी। बाबा ने इतने सुंदर वरदान रूपी मंत्र दिए हैं कि उनको यूज़ कर उड़ते हुए मंजिल पे पहुंचना है। मेहनत तब करते हो जब वरदानों को कार्य में नहीं लगाते। अगर वरदानों से पलते रहो, वरदानों को कार्य में लगाते रहो तो मेहनत समाप्त हो जाएगी। करते पहले आप, पहले आप करें तो आगे बढ़ना बहुत आसान हो जाए। सदा सफलता और संतुष्टता का अनुभव करते रहेंगे। स्लोगन है, सूरत द्वारा सेवा करने के लिए अपना मुस्कुराता हुआ रमणीक और गंभीर स्वरूप इमर्ज करो। हमारे अंदर सारे गुण मर्ज रूप में है ना, तो बाबा कहते हैं अपने अंदर से रमणीकता और गंभीरता दोनों गुण इमर्ज करो। रमणीक भी हर प्रकार की, हम कोई हद के सन्यासी नहीं है कि हमें इस दुनिया में हर चीज़ से जैसे अरुचि है, नहीं, हम रमणीक है, हमारा दृष्टिकोण ज्ञानी है, लेकिन हम जो है हर आत्मा, प्रकृति के हर तत्व के प्रति हमारी जो वृत्ति दृष्टि है वो रमणीकता की है और गंभीर भी, मैच्योरिटी है हमारे अंदर। और जब रमणीकता और गंभीरता दोनों होती है और साथ में मुस्कुराता हुआ चेहरा है, तो फिर हर कार्य में सफलता मिलती, क्योंकि सूरत के द्वारा भी सेवा होती चली जाती। अच्छा, ओम शांति।